दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय सीओ ajayastromoneyguru। आज है 28 फरवरी सन 2024। दोस्तों खबर निकल के आ रही है कि नॉर्दर्न इंडिया में 1 मार्च से OMSS यानी ओपन मार्केट सेल स्कीम के तहत सरकारी गेहूं की बिक्री नहीं हो पाएगी। गौरतलब है कि पिछले 8 महीनों के दौरान बाजार में प्रोसेसर्स को लगभग 9 मिलियन टन गेहूं की सरकारी बिक्री की गई थी साप्ताहिक इस ऑक्शन के जरिए। अब जब नई फसल गेहूं की खरीदारी मार्च में शुरू हो, हो रही है तो सरकार ने उत्तरी भारत में 1 मार्च के बाद ओपन मार्केट सेल स्कीम के तहत एफसीआई द्वारा की जाने वाली साप्ताहिक ई नीलामी के तहत गेहूं की बिक्री को रोकने का फैसला किया है। गौरतलब है कि <clears throat> भारत आटा ब्रांड से सत्ताईस रुपये पचास पैसे प्रति किलोग्राम की दर से 10 किलोग्राम की सरकारी बिक्री जारी रहेगी और लगभग अगले 4 से 5 महीनों के दौरान 1.5 मिलियन टन की बिक्री का टारगेट निर्धारित किया गया है। गौरतलब है कि नवंबर 2023 में यह स्कीम लॉन्च होने के बाद सरकार पहले से ही जीरो दशमलव तीन पाँच मिलियन टन भारत आटा बेच चुकी है और रिटेल बिक्री के लिए एफसीआई भारत ब्रांड के तहत आटा की पैकिंग के लिए सरकारी समितियों को सत्रह सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल की दर से गेहूं की सप्लाई करता है। विभिन्न खाद्य पदार्थों की कीमतों को काबू रखने के लिए मीडिया को जानकारी देते हुए केंद्रीय खाद्य सचिव श्री संजीव चोपड़ा ने कहा है कि सरकार ने नाफेड और एनसीसीएफ के माध्यम से रिटेल कंज्यूमर को 1.5 मिलियन टन भारत ब्रांड चावल बेचने का भी निर्णय किया है, क्योंकि इसके लॉन्च के बाद लगभग 20 से तीस हजार टन चावल पहले ही बेचा जा सकने की समाचार है। श्री चोपड़ा ने उत्तर प्रदेश ने गुरुवार को 1 मार्च से गेहूं की खरीदी शुरू करने की सहमति व्यक्त की है तथा बाकी राज्यों में भी गेहूं की फसल आवक यानी अराइवल के आधार पर इसी प्रकार सरकारी खरीद का मॉडल अपना सकते हैं। केंद्र ने पहले ही गेहूं उत्पादक राज्यों को जितनी जल्दी हो सके गेहूं की खरीदारी तैयार करने के डायरेक्शन दिए हुए हैं। खासतौर पर अगले महीने के पहले पखवाड़े से ये खरीदारी शुरू होगी, यानी मार्च के 15 तारीख तक ये खरीदारी शुरू होगी, क्योंकि साप्ताहिक नीलामी में गेहूं का आरक्षित मूल्य इक्कीस सौ पच्चीस से इक्कीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल तय किया गया है, जबकि नई खरीद सरकार द्वारा एमएसपी के बाईस सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल पर करेगी। अतः बाईस सौ पचहत्तर रुपये की सरकारी खरीद होगी और इक्कीस सौ पच्चीस से इक्कीस सौ पचास रुपये यदि आरक्षित मूल्य पर सरकारी की ई नीलामी के किए गई तो इसका कुछ नाजायज़ फायदा लोग उठा सकते हैं। अतः ओ, ओपन मार्केट सेल स्कीम जारी रखने का अभी कोई औचित्य नहीं रह जाता।
ओपन मार्केट सेल स्कीम जारी रहने पर रिसाइकलिंग की गुंजाइश बढ़ जाती है और सरकारी भंडार में फिर से वही अनाज आ सकता है। गौरतलब है कि सरकारी भंडार से गेहूं की खुली बिक्री के कारण एक अप्रैल तक बफर स्टॉक, सरकारी बफर स्टॉक निर्धारित मापदंड से नीचे जा सकता है। केंद्र ने 28 जून से ओएमएसएस के, के तहत बिक्री शुरू कर दी थी और जितना संभव हो सके उतना गेहूं बेचने का वादा किया था ताकि घरेलू बाजार में गेहूं की कीमतें न बढ़ सकें। कई प्रतिबंधों के कारण जब पहली तीन नीलामियों में न्यूनतम उठाव हुआ था, उसके बाद पूरी अवधि के दौरान प्रत्येक नीलामी में कुल उठाव का पिचानवे प्रतिशत से अधिक रहा। तब सरकार ने प्रस्तावित मात्रा को जीरो दशमलव एक चार मिलियन टन प्रति सप्ताह से बढ़ाकर जीरो दशमलव पाँच मिलियन टन प्रति सप्ताह कर दिया था। तो दोस्तों, <clears throat> ये तो जानकारियां आप तक हमने Ajayastromoneyguru के जरिए पहुंचाई जा रही है। गौरतलब है कि साल 2023 के अगस्त महीने में जब गेहूं के दाम नीचे थे उस वक्त हमने आपको गेहूं के अंदर तेजी की बात कही थी और अक्टूबर नवंबर में जब गेहूं के भाव 2023 के उच्चतम स्तर पर थे तब आपको हमने इसका, इसको बिकवाली करने की सलाह दी थी और उसके बाद लगभग 20% से अधिक दाम गेहूं के घटे थे। तो दोस्तों, गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, ग्रेन्स, दालें, मसाले और खाद्य तेलों के ऊपर के साथ साथ कपास की विशेष जानकारी और रिसर्च रिपोर्ट के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, तेजी आने के बाद तेजी और मंदी आने के बाद मंदी कहने से कभी किसी को फायदा नहीं होता है। ये तभी व्यापारी को फायदा हो सकता है जब वो समय पर खरीदे और समय पर बेचे और उसकी विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.